हेलो एवरीवन, आज है इलेवेंथ जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vedanta लिमिटेड के बारे में। देखिए, दो सौ पचहत्तर रुपये के आसपास Vedanta का जो शेयर है ये अभी ट्रेड कर रहा है और Vedanta को लेकर दो तीन अपडेट्स भी निकल कर आई है जिसके बारे में इस वीडियो में हम बातचीत भी करेंगे, साथ में ये भी डिस्कस करेंगे डिविडेंड पे करने वाला इतना दमदार शेयर क्या लॉन्ग टर्म के लिहाज से भी आने वाले दौर में इसी तरीके से डिविडेंड पे कर सकता है कि नहीं। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Vedanta का शेयर दो सौ पचहत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो एक बड़ी रफ्तार हमने देखी ज़रूर, यहाँ पर तीन सौ तक गया, बाद में वापस से टूट कर ये एक झटके में गिरा था और गिरने की वजह थी भैया डिविडेंड जो पे आउट किया था ये उसी का एडजस्टमेंट होता हुआ हमें नजर आया था। और अभी भी देखा जाए तो भैया डिविडेंड तो मिल ही चुका है, उसके अलावा फिर भी कोई गिरावट नहीं है अगर मैं इसके लोअर प्राइस से कंपेयर करता हूँ जहाँ से ये उठकर ऊपर गया था। अगर पिछले एक साल की अगर हम बात करेंगे तो पिछले एक साल के अंदर साढ़े चार परसेंट की गिरावट है, लेकिन अगर यहाँ पर हम डिविडेंड को काउंट कर लेंगे तो पैसा उससे भी ज़्यादा बना है, काफ़ी अच्छा पैसा बना कर दिया है इसने। हाई प्राइस भी अगर आप देखो तो तीन सौ बत्तीस का था, लेकिन अगर इसमें भी अगर हम डिविडेंड को जोड़ देंगे तो भी, तो भी उतना ज़्यादा लॉस किसी का नहीं है। Vedanta पिछले पाँच सालों में अगर हम देखें तो यहाँ पर सोलह परसेंट का ग्रोथ है, लेकिन लोअर प्राइस सिक्सटी टू रुपीज़ का था, वहाँ से बेहतरीन तेज़ी देखने को मिली, फिर वापस करेक्शन दिखाया, फिर वापस भागा। और जिस लोअर प्राइस की हम बात कर रहे हैं सिक्सटी टू रुपीज़ का, तब से लेकर अब तक अगर हम सिर्फ डिविडेंड को काउंट करेंगे यहाँ पर तो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट दो सौ रुपये का ये डिविडेंड पे कर चुका है और दो सौ पचहत्तर पर ट्रेड कर रहा है। तो देखा जाए तो अच्छा खासा पैसा बना है ज़रूर Vedanta में। और देखिए, लोग जानते हैं कि Vedanta भैया बेहतरीन डिविडेंड पे कर रहा है और यही वजह कि रिटेल इन्वेस्टर ने बहुत ज़्यादा पैसा कमाया है, जिन्होंने खास करके लोअर लेवल पर जिन्होंने बाय करी थी, और यही वजह कि लोग बैठे हैं हुए हैं यहाँ पर, बेच नहीं रहे हैं इसको। बड़ी अपडेट्स Vedanta को निकल कर आई है वो ये है कि Vedanta ने भैया जो गोवा में आयरन ऑक का जो ब्लॉक था उसकी बिड करी थी तो वो जीती है उन्होंने, जो कि बड़ी बात है ये। और यहाँ पर आप देखें तो Vedanta on Saturday said it has been declared as preferred bidder for an iron ore mine in Goa. The government of Goa had invited tenders to participate in electronic auction to grant of mining lease in respect of iron ore mine in the state. और ये बड़ी बात है, अभी कंपनी देखो माइनिंग में डेफिनेटली काफ़ी बड़ी पैमाने पर कंपनी काम कर रही है और उम्मीद करते हैं कि आने वाले दौर में और बड़े पैमाने पर कंपनी काम करते आपको नज़र भी आएगी। और देखो, एक सबसे बड़ी टेंशन जो Vedanta को लेकर है वो यही है इनका डेट। जब अदानी वाला मामला सामने आया था, जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट सामने आई थी, तो यहाँ पर भी हमें एक बड़ा करेक्शन देखने को मिला था कि वो डेट इनके ऊपर भी ज़्यादा है।
तो एक प्रॉब्लम यहाँ पर ज़रूर थी, लेकिन Vedanta पिछले कुछ महीनों में अगर आप देखो तो Vedanta ने काफ़ी ज़्यादा डेट कम किया है। Vedanta की अगर हम यहाँ पर बात करें तो Vedanta trim gross debt to 7.8 billion dollar from 9 to 8 billion dollar in 12 months. पिछले 12 महीने में जो इनका डेट था वो तकरीबन 9.8 बिलियन डॉलर का था, जो अभी घट के 7.8 बिलियन डॉलर, मतलब ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि 2 बिलियन डॉलर का डेट जो है वो इन्होंने कम किया है। और हालांकि अभी भी बहुत सारा डेट है जिनकी मैच्योरिटी जो है वो बहुत जल्दी होनी है, और यही वजह है कि Vedanta जो है वो बहुत सारा पैसा जो है वो डिविडेंड के फॉर्म में निकाल रहा है, चाहे Vedanta लिमिटेड से, से मतलब चाहे वो Vedanta लिमिटेड से निकाल रहा हो या फिर हिंदुस्तान जिंक से निकाल रहा हो और निकाल रहा है। इसके अलावा जो कंपनी है वो फंड रेज भी कर रही है, पैसा भी जोड़ रही है, यहाँ वहाँ से अपने कुछ शेयर्स भी गिरवी रख रही है जिससे पैसा उठा रही है, तो है ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखो तो और फर्दर ये डिक्लाइन हुआ है। देखो मार्च 2023 तक ये 7.8 बिलियन डॉलर था, और यहाँ पर फर्दर अगर हम एज मई की अगर हम बात करेंगे तो 6.4 बिलियन डॉलर, मतलब और ज़्यादा कम किया है इन्होंने अपनी बैलेंस शीट में। तो कंपनी लगातार अपने डेट को कम करती नजर आ रही है। Vedanta, the parent company of, of Indian mining major Vedanta has generated EBITDA of 4.6 billion dollar in financial year 2023 and second highest level ये आपको देखने को मिलेगा। इनका कैश फ्लो भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, लेकिन देखा जाए तो कंपनी ने बहुत सारा पैसा डिविडेंड के थ्रू निकाला हुआ है जिससे कैश फ्लो कम हो जाता है और कंपनी को अब और ज़्यादा पैसा कमाना पड़ेगा यहाँ पर, और ज़्यादा पैसा कंपनी को यहाँ पर कमाना पड़ेगा। Vedanta के बारे में अगर हम बात करने जाएँ तो इसका जो पी रेशियो है वो 9.73 का है, जो कि एवरेज इंडस्ट्री पी से कम है। करंट रेशियो भी अच्छा है, आरओई भी सही है, लो डेट टू इक्विटी भी है यहाँ पर, यहाँ पर रेशियो वो भी सही है, लेकिन नेट प्रॉफिट मार्जिन भी अच्छा है यहाँ पर, कि कोई दिक्कत की बात नहीं है। मार्केट कैप अगर देखो तो 1 लाख करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप हमें देखने को मिल रहा है। कंपनी में डिविडेंड के जैसे कि मैंने कहा कि बहुत शानदार पे कर रहा है। अगर आप देखो कि 2023 में तो पहले फरवरी में बारह रुपये पचास पैसे का पे किया, फिर यहाँ पर अप्रैल में बीस रुपये पचास पैसे का पे किया, और फिर अभी ये लेटेस्ट इन्होंने अट्ठारह रुपये पचास पैसे का पे किया। तो सिर्फ तीन इसी साल अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट ये पचास पचपन रुपये के आसपास का ऑलमोस्ट 51-52 रुपीज़ तक का डिविडेंड पे कर चुका है। इससे पहले 2022 में भी अगर आप देखो तो 4 बार पे किया था इसने, तेरह रुपये का पे किया, फिर इकतीस रुपये पचास पैसे का पे किया, उन्नीस रुपये पचास पैसे का पे किया, सत्रह रुपये पचास पैसे का पे किया। अब आप खुद सोचो कि जिनकी बाइंग 2020 में कोविड के टाइम पर सत्तर रुपये के नीचे की थी, उन्होंने डिविडेंड से ही कितना कमा लिया, ऑलमोस्ट दो सौ रुपये सिर्फ डिविडेंड से कमा लिए, उनके इन्वेस्टमेंट का 3 गुना सिर्फ डिविडेंड से कमा लिया। और शेयर प्राइस में जो तेज़ी आई वो तो अलग से यहाँ पर तो फ़ायदा हुआ ज़रूर है जो कम लेवल पर ख़रीदारी करके बैठे हैं। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब Vedanta का शेयर आपको कोविड के टाइम पर पैंसठ रुपये पर मिल रहा था, सत्तर पचहत्तर अस्सी नब्बे सौ रुपये तक मिल रहा था, कई सारे मेरे वीडियोस थे कि भैया खरीद के भूल जाओ, ऐसे गिरावट जब भी आई है अच्छा परफॉर्म किया है इसने।
और अच्छा परफॉर्म किया भी इसने। जहाँ तक बात करी जाए इनके रेवेन्यू वगैरह को लेकर, तो रेवेन्यू इनका तकरीबन थर्टी एट थाउजेंड करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है, जो कि अच्छा है। ग्यारह हज़ार करोड़ मतलब ग्यारह परसेंट का ग्रोथ कह सकते हो कि देखने को मिला है यहाँ पर। पहले देखो कम हो गया था, चालीस हज़ार से थर्टी एट पे आया, फिर थर्टी सिक्स पे आया, फिर थर्टी फोर पर आया। रीज़न क्या था? क्योंकि देखो दो हज़ार बीस, सॉरी, दो हज़ार इक्कीस और बाईस का जो फिनेंशियल ईयर था वो बहुत अच्छा रहा हमारी कमोडिटी सेक्टर के लिए, चाहे वो स्टील की बात करी जाए, चाहे मेटल वगैरह की बात करी जाए, तो वो उनके लिए अच्छा था। केमिकल की बात करी जाए, अच्छा था उनके लिए, क्योंकि चाइना लॉकडाउन में था तो जो डिमांड थी वो भारत की तरफ लौट कर आ रही थी, तो इनके रेवेन्यू प्रॉफिट दोनों बहुत तेज़ी से बढ़ गए। लेकिन जैसे ही चाइना अनलॉक हुआ, चाइना वापस से खुल गया, तो जो डिमांड थी वहाँ पर श्रिंक नज़र आया, जिसकी वजह से रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों में डिक्लाइन देखने को मिला। जहाँ पर इनके प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जहाँ प्रॉफिट पाँच से छः हज़ार करोड़ क्वार्टरली हुआ करते थे, वो घटना शुरू हो गया। दो हज़ार अठारह सौ के आसपास के प्रॉफिट नज़र आए, जो कि कम प्रॉफिट है। तो भैया इसी वजह से इनका जो कैश फ्लो भी, क्योंकि बहुत सारा पैसा इन्होंने डिविडेंड के थ्रू निकाल लिया और कमाया उतना ज़्यादा नहीं है। और एक प्रॉब्लम यहाँ पर ज़रूर है, ये इस तरीके का डिविडेंड तभी जस्टिफाई कर पाएंगे जब ये प्रॉफिट लगातार कमाते रहेंगे। अगर प्रॉफिट नहीं कमाते हैं तो भैया इतना बड़ा डिविडेंड जो पे कर रहे हैं हर साल वो जस्टिफाई नहीं हो पाएगा। अभी देखो Vedanta अभी थोड़ा सा और पैसा निकाल लेगा डिविडेंड के थ्रू, क्योंकि उनको पैसों की ज़रूरत है, कई सारी रीपेमेंट्स होनी है, जो लोन्स इन्होंने लिए हैं बैंक्स वगैरह से, जो पैसा इन्होंने उठाया है बाज़ार से, तो कहीं ना कहीं उसकी रीपेमेंट्स होनी है, जिसके चलते मुझे लग रहा है कि अभी भी Vedanta का जो शेयर है इस साल भले ही तीन बार पे कर चुका है, अभी भी दो बार पे कर सकता है ये डिविडेंड और बहुत सारा पैसा निकलेगा। लेकिन जैसे ही एक बार कंपनी का डेट बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, फिर मुझे लगता है कि शायद डिविडेंड जो इतने बड़े पैमाने पर ये लोग पे कर रहे हैं, शायद वहाँ पर आपको कटौती देखने को मिल सकती है और कंपनी अपने कैश फ्लो पर ज़्यादा ध्यान देता हुआ नज़र आ सकता है। और हो सकता है कि Vedanta, देखो अगर आपको पता हो तो दो हज़ार बीस में जब गिरावट आई थी तो Vedanta कोशिश कर रहा था अपनी इस कंपनी को डिलिस्ट करवाने के लिए, लेकिन हो नहीं पाया क्योंकि कई सारे म्यूचुअल फंड्स थे जिन्होंने अपने शेयर सरेंडर नहीं किए, जिसके चलते पूरा का पूरा प्लान चौपट हो गया। लेकिन आने वाले दौर में ये भी ऑप्शन खुला है Vedanta का। देखिए Vedanta कंपनी है अच्छी, दिक्कत की बात मुझे लगती नहीं है, अगर है तो रखे रखो पोर्टफोलियो में, लॉन्ग टर्म की मैं यहाँ पर बात करूँगा, शॉर्ट टर्म की नहीं। लेकिन थोड़ा बहुत झटका लगेगा इसको बीच बीच में। अगर Vedanta का शेयर आपको दो सौ पचास रुपये के नीचे नज़र आता है तो मुझे लगता है कि वहाँ पर खरीदारी के बेहतरीन मौके बनते हुए नज़र आ सकते हैं। और देखिए ग्लोबली भी सिचुएशन जो है वो उतनी अच्छी नहीं है, थोड़ा बहुत अप्स एंड डाउन्स आपको ग्लोबली भी देखने को मिलेगा, ग्लोबल बाजार में देखने को मिलेगा, जिसका असर जो है ना वो डेफिनेटली भारतीय बाजार पर पड़ेगा। थोड़ा बहुत करेक्शन मैं अभी भी मान के चल रहा हूँ क्या आएगा। भले ही हम बात करें कि भैया हम एक ऑलरेडी बहुत बड़े बुल रन में हैं, अभी हम बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे, मैं मानता हूँ कि बढ़ेंगे और भारतीय इकोनॉमी बहुत तेज़ी से ग्रो करने वाली है यहाँ से, लेकिन फिर भी बीच बीच में झटके लगने वाले हैं अगर ग्लोबली कुछ होता है तो, और होने के चांसेस भी है यहाँ पर। तो जल्दबाजी मत करना, पोर्टफोलियो में धीरे धीरे अच्छी कंपनियों को ऐड करते चले जाओ। और एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो 20% का आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बढ़िया फीचर्स हैं जहां पर आप एक क्लिक में फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग पेनी स्टॉक तक ढूंढ सकते हो, डेट फ्री कंपनी ढूंढ सकते हो, अच्छे डिविडेंड पे करने वाले शेयर आप ढूंढ सकते हो। इसके अलावा जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स ने कहाँ पर पैसा लगाया है, क्या खरीदा है, वो सब कुछ आप चेक कर सकते हो। चाहे आशीष कचालिया का हो, डॉली खन्ना का हो या फिर राधाकृष्ण दमानी का हो, सबका पोर्टफोलियो आप एक क्लिक में चेक कर सकते हो। इवन कितने शेयर्स खरीदे हैं, कौन सी कंपनी में कितनी खरीदारी करी है, कितने इन्वेस्टमेंट है, वो सब कुछ आप एक क्लिक में चेकआउट कर सकते हो। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vedanta के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.